हेलो गाइस, मैं आर डी यादव आप सभी लोगों का नॉलेज etude में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज का इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बात शेयर करना चाहता हूँ। फ्रेंड्स, इडियम फ्रेज का जो ये सीरीज़ है ये बस लगभग कंप्लीट होने वाला है। आज ये 48 मैंने बनाया है, तो 49 और 50 यानी तीन पार्ट और बचे हैं इसको लेकर, यानी 50 पार्ट्स में जो है ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद मैं आप सभी लोगों के लिए कोई नई टॉपिक लेकर आऊँगा। तब तक आप लोग पेशेंस रखिएगा और हमारे इस चैनल को आप शेयर करिए, ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए और हमारे सेशन को लाइक करिएगा और नोटिफिकेशन और अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो आज का पहला इडियम है uncalled for. Uncalled for means होता है इनअप्रोप्रिएट या अनफेयर और अनडिजर्व्ड, अर्थात अनुचित एवं जिसकी ज़रूरत नहीं थी। इनअप्रोप्रिएट होना मतलब अनुचित होना या बेईमानी भरा होना और जिसकी ज़रूरत ना होना। अनकॉल्ड फॉर, इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, अनकॉल्ड ऐसी वस्तु जिसे कॉल नहीं किया गया। अनकॉल्ड, कॉल मतलब होता है कि उसका डिमांड होना या उसका, उसको बुलाना। तो अनकॉल्ड यानी उसका अपोजिट हो जाएगा, मतलब जिसकी डिमांड ना हो, जिसे बुलाया ना जाए। तो इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं इसकी मीनिंग को इस इडियम से। अगला है uncharged, uncharted waters. Uncharted waters means होता है न्यू एंड अननोन एरियाज, नया या अनजाना क्षेत्र, या आ डिफ़िकल्ट और dangerous situation that you don't know anything about, या कोई परेशानी या कोई जो खतरनाक सिचुएशन, परिस्थिति, कोई ख़तरनाक परिस्थिति जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते, अर्थात कोई परेशानी या कोई ऐसी ख़तरनाक परिस्थिति जिससे आप मुकाबला करने के बारे में जो है नहीं जानते कि आपको उस मुसीबत से कैसे डील करना है। हम कह सकते हैं कि एकदम नया अनुभव या नया कार्य या कोई नया क्षेत्र। अनचार्ज, अनचार्टेड वाटर, इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि अनचार्टेड मीन्स होता है नॉट मैप्ड और सर्वेड, अर्थात ऐसा क्षेत्र जिसके बारे में सर्वे नहीं किया गया है या मैपिंग नहीं की गई है। और वाटर्स मीन्स होता है जल क्षेत्र, जल सीमा क्षेत्र, अर्थात ऐसा जल सीमा क्षेत्र जिसके बारे में कोई सर्वे या कोई, अ, निरीक्षण नहीं किया गया है।
अर्थात एकदम अनुभवहीन, मतलब ऐसा जल क्षेत्र जो एकदम नया हो, जिसके बारे में पहले से कोई जानकारी ना हो। तो जल क्षेत्र के जगह पे हम कोई भी कार्य या कोई क्षेत्र या कोई अनुभव ले सकते हैं। अगला है under a cloud. Under a cloud means होता है अंडर सस्पिशन, अर्थात संदेह के घेरे में। अर्थात इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि कोई चीज़ जो है जो बादलों के अंदर छिपी हुई है। बादलों के अंदर छिपी हुई मतलब ए, बादल के अंदर क्या है, मतलब पर्दे के पीछे, ऐसे कह सकते हैं कि पर्दे के पीछे छिपा होना या बादल के पीछे छिपा होना, अर्थात जो कोई ऐसी चीज़ जो लोगों को नज़र, लोगों के नज़रों से छिपी हुई है। ये मालूम है कि उसके पीछे क्या है लेकिन कंफर्म नहीं है कि क्या चीज़ है। अर्थात संदेह के घेरे में होना, कोई चीज़ संदेह में होना। अगला है under fire. Under fire means होता है बीइंग थॉरोली क्रिटिसाइज्ड, अर्थात बहुत ज़्यादा आलोचना करना या आलोचना के घेरे में होना। तो अंडर फायर यह इडियम जो है सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभिक समय में जन्मा है। तो इसको अब इसके पीछे जो है ओरिजिन ये है कि उस समय क्या होता है कि, कि जो गन होते थे, गन्स, जिन जो सैनिक लोग गन इस्तेमाल करते थे तो बहुत ही पुराने मॉडल के होते थे उस समय। जब वो फायर करते थे तो उसके मुंह से जो है चिंगारी निकलती थी, कारतूस की चिंगारी जो है एकदम साफ साफ दिखाई देता था। तो दुश्मन के बंदूक के आगे आग आग के घेरे में होना, अर्थात दुश्मन ने फायर, मान लीजिए सेना सेना ने फायर किया और उससे जो आग निकली और उस आग ने अपने दुश्मन सेना को घेर लिया, अर्थात दुश, अर्थात दुश्मन सेना के द्वारा आग के घेरे में घिर जाना। तो यहाँ आग का संबंध आप आलोचना से लगा सकते हैं। जैसे दुश्मन अगर आपका कोई प्रतिद्वंदी होगा तो क्या करेगा, वो आपकी आलोचना करेगा, तो आप उसकी आलोचना के घेरे में घिर जाएंगे। तो अंडर फायर मीन्स होगा आलोचना के घेरे में होना। अगला है अंडर वंस नोज, अर्थात किसी के नाक के नीचे होना। तो किसी के नाक के नीचे अगर कोई चीज़ होगी तो वो एकदम पास में होगा, है ना, जिसे आप आसानी से देख सकते हैं। तो in a place easy to see और फाइंड, क्षेत्र या जगह जिसे आसानी से आप देख सकते हैं या उसे आसानी से ढूंढ सकते हैं। किसी के ठीक सामने कुछ घटित होना, ये भी कह सकते हैं। तो अंडर वंस नोज, इसे तो आप ऐसे ही समझ समझ सकते हैं शब्दों से ही। ये मुहावरा बहुत पॉपुलर है, हिंदी में भी मुहावरा है, कम ये बहुत पॉपुलर मुहावरा है। कहते हैं कि किसी के नाक के नीचे कोई घटना होना, तो नाक के नीचे कोई घटना घटित होना मतलब उसी के सामने घटित होना।
अगला है under the table. Under the table means होता है in secret and often illegally, अर्थात गुप्त रूप से या कोई गैर कानूनी तरीके से कोई कार्य होना, या रिसीविंग अ ब्राइब या घूस लेना। तो अंडर द टेबल अर्थात टेबल के नीचे से जो है घूस देना। जैसे कि सरकारी कार्यालयों में अक्सर ये होता है कि सरकारी कर्मचारी जो क्या करते हैं, वो किसी कार्य को जल्दी करने के लिए जो है घूस लेते हैं, क्योंकि सरकारी कार्यालयों में लाल फीताशाही चलती है। लाल फीताशाही क्या है, ये भी एक मुहावरा है, रेड टैपेडि रेड टैपेजिज्म। तो ठीक, तो तो रेड टैपिज्म क्या होता है? रेड टैपिज्म मतलब कि बहुत ज़्यादा जो है नियम कानून लगाना। तो सरकारी कार्यों में जब आप कोई कार्य कराने के लिए जाते हैं सरकारी कार्यालयों में, तो उस कार्य को जल्दी कराने के लिए आपको घूस देना पड़ता है। तो वो घूस को हम अंडर द टेबल देते हैं। टेबल के नीचे इसलिए देते हैं कि कोई लोग उसे देख ना पाए कि आप घूस दे रहे हो, यानी चोरी छिपे घूस देना। अगला है under the weather. Under the weather means होता है टू बी इल और फील इल, अर्थात बीमार होना या बीमार महसूस करना, या ड्रंक और इंटॉक्सिकेटेड। तो अगर कोई शराब पिया है तो उसके केस में भी ये इडियम इस्तेमाल होता है, शराब पिए होना या बीमार होना। अंडर द वेदर, यह इडियम जो है समुद्री स्रोतों अर्थात मैरीटाइम सोर्स से आया है। तो पुराने समय में जब एक नाविक अर्थात सेलर जब अपनी तबीयत को अच्छा महसूस नहीं करता था, जब उसे लगता था कि मैं थोड़ा अच्छा फील नहीं कर रहा हूँ, तबीयत में जब उसकी तबीयत बिगड़ जाती है, तो क्या होता था कि उसे डेक यानी जहाज जहाज की छत से नीचे भेज दिया जाता था रेस्ट करने के लिए, ताकि वो वहाँ जाके वो रिकवर हो जाए, तो जिससे कि वह जहाज के उस वेदर से दूर रह सके। अंडर द वेदर मतलब उस जहाज के वेदर से दूर रहना, तो जिससे कि उसकी तबीयत ठीक हो जाए। जब उसकी तबीयत ठीक हो जाती थी फिर वापस वो डेक पे, अर्थात डेक मतलब जहाज़ के छत पे फिर आ जाता था, अपने काम पे लौट आता था। तो अंडर द वेदर मतलब उस जहाज़ के जो है एनवायरनमेंट से, उस मौसम से अलग रहना, ताकि बीमारी ठीक हो जाए। अगला है Up a blind alley. Up a blind alley means होता है to be doing something that will definitely have a negative outcome, अर्थात ऐसा कार्य करना जिसका परिणाम जो है नकारात्मक निकले, या something that leads you no nowhere और इज़ ऑफ नो यूज़, या ऐसी चीज़ जो आपको कहीं ना ले जाए, जिसका कोई अंत ना हो और उसका कोई यूज़ ना हो, बंद मुहाने पर किसी जिसके आगे कोई रास्ता ना हो। एले मीन्स होता है मुहाना, गली, जो गली होती है उसे बोलते हैं एली। तो एली मीन्स होता है गली, अर्थात अप अ ब्लाइंड एली अर्थात ऐसा, ऐसी गली जो आगे से बंद हो। तो गली के साथ हम इसको ऐसे भी कह सकते, मतलब इसका सेंस ऐसे भी निकलता है कि कोई ऐसा कार्य करना जिसका परिणाम अच्छा ना निकले, मतलब उसका कोई अंत ना हो, ये ना पता हो कि इस, कि इसका कोई अच्छा परिणाम निकलेगा कि नहीं निकलेगा, करते चले जाना, करते चले जाना, कह सकते हैं कि अंधेरे में तीर चलाना, इस तरह से कह सकते हैं कि अंधेरे में तीर चला रहे, मतलब कोई काम कर रहे हो उसका क्या परिणाम होगा ये पता नहीं है, अच्छा होगा कि बुरा होगा कोई पता नहीं, इसका आउटकम क्या होगा ये ना पता हो। अगला है up and about. Up and about means होता है to come out of the bed after an illness और इंजरी, अर्थात बीमारी के ब-, एक लंबी बीमारी के बाद बिस्तर से उठना, या चोट लगने के बाद या बीमारी के बाद बिस्तर से स्वस्थ होकर वापस उठ खड़े होना, बीमारी के बाद पुनः स्वस्थ होना, अप एंड अबाउट। तो get up, up means get up out of the bed and do work about your goals, इसको ऐसे याद कर सकते हैं। अप, अप मतलब get up, about means do something about your goals, तो अप एंड अबाउट, उठो और अपने लक्ष्य के लिए कुछ करो। अगला है up for grabs. Up for grabs means होता है अवेलेबल टू एनीवन, अर्थात सभी के लिए उपलब्ध होना या अनक्लेम्ड, मतलब जिस पर कोई क्लेम नहीं कर सकता, कोई क्लेम नहीं कर सकता है कि ये वस्तु मेरी है या मेरी है, ये सब के लिए उपलब्ध है, आसानी से हासिल किए जाने के लिए उपलब्ध होना। Up for grabs, grabs means होता है हथियाना या हासिल करना, अर्थात हासिल करने के लिए तैयार रहना, हासिल करने के लिए उपलब्ध रहना सब, सभी के लिए। अगला है अप इन द एयर, इसका मतलब होता है अनश्योर या फुल ऑफ डाउट, अनरिजॉल्व्ड या अनडिसाइडेड।
ठीक, अनश्योर होना अर्थात कोई चीज़ सुनिश्चित ना होना या फुल ऑफ डाउट या, या डाउट से भरा होना, या अनरिजॉल्व, अनरिजॉल्व मीन्स अनसुलझा या अनडिसाइडेड, जिसके बारे में कोई डिसाइड या कोई नि-, निर्णय ना ले पाना, अर्थात अनिश्चित होना। अप इन द एयर, कोई वस्तु जो है हवा में है, तो जैसे हम कहते हैं कि हवा में होना, तो हवा में बातें करना या कोई चीज़ हवा में होना, तो कोई चीज़ अगर हवा में होगा तो वो अनिश्चित होगी, क्योंकि हवा, हवा में होना मतलब कोई चीज़ हमें दिखाई देगा नहीं, हवा में है। जैसे हम कहते हैं ना कि हवा में बातें कर रहे हो, या कोई चीज़ जैसे हवा में होना, कोई योजना हवा में होना, तो हवा में होना मतलब जिसकी कोई श्योरिटी ना हो, निश्चितता ना हो कि उस वो चीज़ है भी है, वास्तव में है भी कि नहीं, अर्थात अनिश्चित होना। अगला है up one sleeve. Up one sleeve means होता है आ सीक्रेट प्लान या आइडिया और advantage that can be utilised if and when it is required, अर्थात कोई ऐसा गुप्त योजना या कोई प्लान या idea that can be utilise, जिसका प्रयोग हम कर सकते हैं, and when it is required, अर्थात कोई ऐसा कैसी कोई ऐसी योजना या, या युक्ति जिसका हम जो है प्रयोग कर सकते हैं ऐन मौके पर, या कोई ऐसा कैसी योजना या युक्ति जो है उसको भविष्य के लिए छिपा कर रखना और जब ज़रूरत पड़े तभी उस, उसका इस्तेमाल करना। अर्थात हम कह सकते हैं कि गुप्त लाभ की स्थिति, अप वन स्लीव, यह इडियम जो है ये का, यह कार्ड गेम्स अर्थात ताश के पत्तों का जो खेल होता है वहाँ से आया है। तो मान लीजिए कोई, अ, प्लेयर है, उसने ताश के पत्ते को या जो तुर्क का, तुर्क का जो इक्का है या ट्रंप कार्ड है उसको आ-, उसने अपने स्लीव में छिपा कर रखा है और किसी को मालूम नहीं कि उसके स्लीव में जो है ट्रंप कार्ड है, और वो लास्ट मोमेंट में जब वो हारने लगेगा तब वो निकालेगा खेल को जीतने के लिए। तो अपने स्लीव में कार्ड को छिपा कर रखना अर्थात गुप्त लाभ की स्थिति होना। अगला है up the ante. Up the ante means होता है इंक्रीज द डिमांड्स और risk to obtain better result, अर्थात किसी चीज़ की मांग बढ़ना या कोई खतरा जो है ज़्यादा खतरा मोल लेना ताकि जो है अच्छा परिणाम मिले, अर्थात जोखिम उठाना, ज़्यादा जोखिम उठाना या ज़्यादा जो है मांग करना जिससे कि उसका परिणाम अच्छा निकले। जैसे कि लिखा हुआ है हिंदी मीनिंग में, किसी चीज़ का महत्व बढ़ा देना खतरे के बावजूद, खतरे के बावजूद भी उसकी जो उसका जो डिमांड है वो बढ़ जाना, चाहे कोई भी खतरा है तभी उसका डिमांड बढ़ेगा।
यह इडियम जो है बैटिंग गेम से आया है, अर्थात बैटिंग गेम मतलब शर्त लगाने का गेम, जो हम बेट लगाते हैं ना, तो बैटिंग गेम से आया है। तो बैटिंग गेम जैसे कि पोकर, पोकर गेम एक पोकर गेम होता है, यह एक कार्ड गेम है। तो तो पोकर गेम से संबंधित यह इडियम है। तो एंटी क्या होता है? एंटी वह राशि होती है, धनराशि होती है जो कि जो खिलाड़ी होता है खेल शुरू होने से पहले लगाता है, अर्थात शर्त में लगाई गई जो जो अमाउंट है, जो राशि लगाई जाती है, शर्त लगाते हैं ना कि मैं पाँच सौ रुपये का शर्त लगाऊँगा एक हज़ार का, तो इस गेम को शुरू होने से पहले जो शर्त राशि रखी जाती है उसको, उसी को बोलते हैं एंटी। तो जब कोई प्लेयर शर्त की राशि को बढ़ाता है तो उसे अपिंग द एंटी कहते हैं। तो upping the ante, up the ante अर्थात शर्त की राशि को बढ़ा देना, चाहे वो उस खेल में हार भी जाए तब भी वो शर्त की राशि को बढ़ा देगा। उसे पता है कि मैं हार भी सकता हूँ, जीत भी सकता हूँ, हार भी सकता हूँ, तो रिस्क लेकर भी जो है, रिस्क होने के बावजूद भी वो धनराशि को बढ़ा देता है, शर्त की राशि को बढ़ाता है। तो आप द एंटी मीन्स होता किसी चीज़ का महत्व बढ़ा देना खतरे के बावजूद भी। अगला है up to the mark. Mark means होता है सटीक या टू बी गुड इनफ, या पर्याप्त मात्रा में, मतलब पर्याप्त रूप से जो है अच्छा होना, एज गुड एज एक्सपेक्टेड। तो इतना अच्छा होना कि जितना किसी ने एक्सपेक्ट किया था, जितना आस, आशा किया था, मतलब आशा के अनुरूप जो है कोई चीज़ सही निकलना या अच्छा निकलना, या टू द पॉइंट, सटीक बैठना, अप टू द मार्क. तो मार्क मतलब निशान। मान लीजिए आर्चरी का गेम है, तो अगर आर्चरी का गेम है तो उसमें क्या होता है कि जो निशानेबाज होता है एकदम उसी मार्क में जो है सटीक निशान लगाता है। अगर उसने निशान लगाया उस मार्क में जाकर लग गया तो हम कहेंगे कि अप टू द मार्क, अर्थात उस खिलाड़ी ने या निशानेबाज ने उस मार्क में एकदम सटीक निशाना लगा दिया है। तो up to the mark means होगा सटीक या इतना अच्छा, या आ, कह सकते हैं कि आशा के अनुरूप कोई परिणाम जो है सही निकलना या अच्छा निकलना, जितना आपने आशा किया था उसी का अनुरूप, उसी के अनुरूप जो है परिणाम निकलना। अगला है upper crust. Upper crust means होता है द हाईएस्ट सोशल क्लास और ग्रुप, अर्थात उच्च वर्ग के लोग।
अपर क्रस्ट, क्रस्ट मीन्स होता है परत, जो ज़मीन होती है, अर्थ है, अर्थ की जो सबसे ऊपरी लेयर होती है उसे बोलते हैं क्रस्ट। तो अपर क्रस्ट अर्थात सबसे ऊपर की लेयर होना, तो ऊपर की लेयर मतलब समाज में सबसे ऊपर की लेयर, मतलब समाज में सबसे ऊँचे जो है स्तर के जो, जो लोग हैं, उच्च वर्ग के लोग हैं, उसे बोलते हैं अपर क्रस्ट। अगला है upper hand. Upper hand means होता है अपोजिशन सुपीरियर टू समवन, अर्थात कोई ऐसे, कोई ऐसा स्टेटस या ऐसा स्थान जो किसी और से ऊँचा हो। द या कह सक, या दूसरा मीनिंग ये है द एडवांटेज ऑफ समवन, या किसी का जो है लाभ, किसी के लिए लाभकारी होना, तुलनात्मक रूप से लाभकारी स्थिति में होना। अपर हैंड, यह फ्रेज जो है अमेरिक-, अमेरिका में जन्मा है, ऐसा माना जाता है। तो जहाँ बेसबॉल जो, जो टीम होती है, तो बेसबॉल टीम को सुनिश्चित इस प्रकार किया जाता था, मतलब जैसे कोई टीम है उसको उस मैच में शामिल करना है कि नहीं करना है, तो उसके लिए एक तरीका अपनाया जाता था। या कौन सी टीम जो जीतेगी, कौन सी टीम टॉस जीतेगी और जो पहले पहल करेगी गेम में, तो उसके लिए एक तरीका अपनाया जाता था। इसमें क्या होता है, तो, तो दो टीम के कैप्टन्स अपने हाथों को बैट के ऊपर एक दूसरे के, एक दूसरे के ए, ऊपर रखते थे, मतलब बैट रख दिया था और उस बैट के ऊपर दोनों टीम के कैप्टन जो अपने हाथों को रखता, उसको हाथ को रखते थे, ठीक है। तो जिस टीम के कैप्टन का हाथ ऊपर रहता था तो वो टीम जो है वो जो पहले पहल करती, मतलब वो टॉस जीत जाती थी और उसको टीम में शामिल किया जाता था, ठीक है। तो इस तरह से अपर हैंड मतलब होगा तुलनात्मक रूप से लाभकारी स्थिति, अर्थात जिस टीम का कैप्टन जो है अपने हाथ को ऊपर रखता था, जिसका हाथ ऊपर रहता था वो लाभकारी स्थिति में रहता था, वो पहले जो है गेम को पहले खेलता था। अगला है ups and downs. Ups and downs में होता है उतार या चढ़ाव होना, अर्थात alternating periods of food and bad feeling.
सॉरी यहाँ मिस्टेक हो गया है, यहाँ फूड लिख गया, यहाँ, यहाँ पे फूड नहीं, यहाँ गुड होगा, गुड होगा यहाँ पे। तो alternating period of good and bad feelings, अर्थात अच्छा और बुरा अनुभव का उतार चढ़ाव होना, मतलब कभी अच्छा अनुभव होना, कभी बुरा अनुभव होना, उतार चढ़ाव होना। अगला है upset the apple cart. Upset the apple cart means होता है स्पॉइल और डिसरप्ट अ प्लान और अरेंजमेंट, अर्थात कोई, अ, प्लान या, या योजना जो है वो बाधित या भंग कर देना। डिसरप्ट मीन्स बाधित करना या भंग कर देना, या हम कह सकते हैं कि योजना बर्बाद कर देना, कोई योजना जो है उसको बर्बाद कर देना। अपसेट द एप्पल कार्ट। तो यह इडियम जो है रोमन टाइम्स इस्तेमाल होता आया है। तो इसका मतलब होता है mess up the whole thing. ये और यह इडियम जो है वो सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम समय में जन्मा था। तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, अपसेट द एप्पल कार्ट। मान लीजिए कोई कार्ट है, यानी कि गाड़ी, उसमें एप्पल भरा, उसमें एप्पल रखा हुआ है, ठीक है, और एप्पल से भरे, भरे हुए उस कार्ट को अगर हम अपसेट कर देंगे तो क्या होगा, सारे एप्पल्स जो है नीचे गिर जाएँगे। अर्थात एप्पल से भरे हुए कार्ट को हिला देना जिससे कि वो सारे एप्पल नीचे गिर जाए, तो इससे क्या होगा कि योजना बर्बाद हो जाएगा। अगला है U turn. U turn means होता है आ रिवर्सल ऑफ पॉलिसी या टैक्टिक्स, द लाइक और approach. A reversal of policy अर्थात कोई नीति या नीति को या द लाइक और अप्रोच या दृष्टिकोण में बदलाव हो जाना, अर्थात कोई नीति या किसी युक्ति, युक्ति में या योजना में या किसी की पसंद या किसी का दृष्टिकोण जो है ये बदल जाना, मत या दृष्टिकोण में एकदम विपरीत बदलाव होना। यू टर्न, यू टर्न क्या होता है, ये जैसे कि मान लीजिए ये रोड है, ठीक है, ये रोड के मान लीजिए राइट साइड कोई व्हीकल जा रही है और उसको जब, अ, टर्न करना होता है, मान लीजिए राइट से लेफ्ट साइड आना होता है, तो क्या करता है, यू टर्न लेता है। वो इस तरह से घूम कर जो है ये अपोजिट डायरेक्शन में फिर वो चलने लगता है।
तो इसको हम यू टर्न बोलते हैं। जब हम सड़क को जो है, जब सड़क को हम क्रॉस करके दूसरी साइड जाते हैं, खासकर गा, गाड़ी या कार से या बाइक से, तो उसे यू टर्न बोलते हैं। अर्थात मान लीजिए आप इस साइड राइट साइड जा रहे थे और आप जो है यू टर्न लेकर आपने आप अपने रास्ता रास्ते का जो डायरेक्शन है वो बदल दिया, तो उसी तरह से यू टर्न लेना मतलब डायरेक्शन बदल देना, अर्थात अपने विचारों का जो डायरेक्शन है या दृष्टिकोण का जो डायरेक्शन है उसको बदल देना। अगला है यूटोपियन। यूटोपियन मीन्स होता है आइडियलिस्टिक बट इमेजिनरी, अर्थात आदर्श होना परंतु अव्यवहारिक होना। व्हेन द तो यूटोपियन जो है इसको आप ऐसे याद करेंगे, इसका मतलब होता है काल्पनिक होना लेकिन आदर्श होना, मतलब आदर्श रूप में मतलब अच्छी अच्छी होना लेकिन वो काल्पनिक होना, उसको आदर्श लोग मानते हैं कि हाँ ये चीज़ अच्छी है लेकिन वो रियल में वो चीज़ ना होना। तो यह एक काल्पनिक समूह या समाज जिसे जिसके नागरिक बहुत आकर्षक तथा अच्छे गुणों वाले हो, उसे हम बोलते हैं यूटोपियन। तो यह शब्द जो है सर थॉमस मेयर द्वारा जो है सर थॉमस मोर द्वारा अपनी एक पुस्तक जो है उन्होंने लिखी थी 1516 में। तो उसी पुस्तक में जो है यूटोपिया वर्ड का इस्तेमाल उन्होंने किया था, जिसमें उन्होंने एक काल्पनिक या अर्थात फिक्शनल आइलैंड या समाज का वर्णन किया था जो कि साउथ अटलांटिक ओशियन में है, जो कि साउथ अमेरिका में है। तो उन्होंने इस समाज में ए, ऐसी कल्पना की थी कि इस समाज के लोग जो है बहुत ही उच्च वर्ग के हैं, बहुत ही आदर्श है, लेकिन जो है हकीकत में ऐसा कोई समाज या कोई क्षेत्र नहीं था। तो उसी को उन्होंने यूटोपियन कहा था। यूटोपियन मतलब वहाँ बहुत ही आदर्श, वहाँ के व्यक्ति जो बहुत ही आदर्श थे, लेकिन हकीकत में वो ऐसे लोग थे नहीं, ऐसे कोई लोग या ऐसा कोई समाज था नहीं। तो यूटोपियन मीन्स होगा आदर्श परंतु अव्यवहारिक होना। जैसे कि गांधी जी ने राम राज की कल्पना की, तो राम राज जो है हकीकत में तो है नहीं इस समय, लेकिन उन्होंने कल्पना की कि आने वाले समय में हमारा देश जो है, हमारे देश में राम राज होगा। उसी तरह से यूटोपियन, यूटोपियन मतलब ऐसी आदर्श परिस्थिति होना लेकिन हकीकत में ना होना। अगला है vent the spleen. Vent the spleen means होता है टू एक्सप्रेस योर फीलिंग्स और एंगर, अर्थात अपनी अपना क्रोध या भावना जब व्यक्त करना।
या नाराज़गी जाहिर करना। वेंट द स्प्लीन, तो स्प्लीन क्या होता है? स्प्लीन मीन्स प्लीहा या तिल्ली। स्प्लीन जो ऑर्गन होता है जो स्टमक के पास होता है उसे इसे हम स्प्लीन बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं प्लीहा या तिल्ली। तो 19वीं शताब्दी तक जो है यूरोपियन चिकित्सा पद्धति में यह माना जाता था कि जो स्प्लीन या प्लीहा जो है उसमें जो है गुस्से की भावना जो है उत्पन्न होती है। तो प्लीहा में छिद्र होना का अर्थ होगा कि उस छिद्र से क्रोध की भावना बाहर आना। वेंट मीन्स होता है छिद्र, स्प्लीन मीन्स होता है प्लीहा, अर्थात प्लीहा में छिद्र हो जाना होना। तो प्लीहा में छिद्र होना मतलब उस प्लीहा से क्रोध की भावना बाहर निकलना, उस छिद्र से रिस जाना क्रोध की भावना, क्योंकि स्प्लीन जो है वो क्रोध का क्षेत्र है, क्रोध की जो भावना है वो यहीं से उत्पन्न होती है, ऐसा माना जाता था 19वीं शताब्दी में, लेकिन हकीकत में ऐसा है नहीं। तो वहीं से ये आइडियम आया है। अगला है vexing question. Vexing question means होता है a difficult problem that people often talk and argue about, अर्थात ऐसी कठिन समस्या जिसके बारे में शायद ही लोग बात करें या उसके बारे में बहस करें, कठिन समस्या या प्रश्न। वैक्सिंग क्वेश्चन जो है, वैक्सिंग मीन्स क्या होता है? अप्रिय। क्वेश्चन मीन्स प्रश्न, अर्थात कोई अप्रिय क्वेश्चन होना। वैक्सिंग अप्रिय प्रश्न, इस तरह से याद कर सकते हैं आप। अगला है vicious circle. Vicious circle means होता है आ कॉन्टिन्यूइंग, हिंदी पहले समझ लेते हैं, इसका मतलब होता है कुल कुचक्र, कुचक्र होना। कुचक्र मतलब कोई खराब परिस्थिति जो बार बार आए, जिसका चक्र जो है साइकिल कंटिन्यू चलता रहे। अगला है, सॉरी इसका मीनिंग समझ लेते हैं पहले। इंग्लिश मीनिंग होगा आ कॉन्टिन्यूइंग अनप्लीजेंट सिचुएशन, अर्थात कोई अप्रिय घटना जो बार बार जो है जारी रहे, कंटिन्यू रहे, या created when one problem cause another problem, अर्थात कोई अप्रिय घटना बार बार जारी रहना और जो है ये कोई नई मुसीबत का कारण बने। Created when one problem cause another problem and that then makes the first problem worse, अर्थात एक परेशानी खड़ी होना, खड़ा होना और वो जो है वो प्रॉब्लम जो है कोई नई प्रॉब्लम को जन्म दे और जो नई प्रॉब्लम जो है पहले वाले को और ही ख़राब कर दे, अर्थात अर्थात पहला वाला जो पुरानी वाली परेशानी है और भी जो है बढ़ती जाए। तो इसको आप ऐसे याद करेंगे, इसके पीछे एक छोटा सा ओरिजिन है। ओरिजिन ये है कि अठारहवीं शताब्दी में जो है, जो क्या हुआ था कि ए विशेष सर्कल नाम जो है दिया गया था, एक तर्कशास्त्री थे। उस त, उन तर्कशास्त्री ने अठारहवीं शताब्दी में विशेष सर्कल नाम उन्होंने दिया था। और ये क्यों दिया था? एक तर्कहीन प्रूफ उन्होंने दिया था, ऐसा प्रूफ जो तर्कहीन था। उन्होंने क्या प्रूफ दिया था कि A is equal to B, B is equal to C, C is equal to A, मतलब A is equal to B, B is equal to C, C is equal to D, फिर लास्ट में डी is equal to फिर ए। तो उन्होंने कहा था ये साइकिल चलता रहेगा, ए के बाद बी आएगा, बी के बाद सी आएगा, डी आएगा, फिर ए आएगा, फिर बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा। तो कोई तर्क है जो है उसको उन्होंने किसी विषय पर उन्होंने तर्क देने के लिए उसको प्रूफ, मतलब ऐसा तर्क जो कि तर्कहीन था, लेकिन अपने तर्क के द्वारा उसको सही साबित करने के लिए जो है उन्होंने ये तर्क दिया था। क्योंकि तर्कशास्त्र क्या करते हैं, वो सही को भी गलत साबित, सॉरी गलत चीज़ को भी सही साबित कर देंगे। जो चीज़ हकीकत में नहीं है, अगर कहेंगे दिन को रात तो दिन को रात साबित कर सकते हैं अपने तर्क को द्वारा। तो उस तर्क के द्वारा उन्होंने क्या किया था, ये साइकिल बनाया था कि ए के बाद बी आएगा, बी बी सी के बराबर है, सी डी के बराबर है, फिर डी फिर ए के बराबर है। तो बी से सर्कल मीन्स कुचक्र होना। इसका एक ओरिजिन और है कि ये मेडिकल टर्म से रिलेटेड है ये मुहावरा। तो मेडिकल टर्म में क्या होता है कि मान लीजिए कोई पेशेंट है, उसको कोई बीमारी हो गई, ठीक है, और वो बीमारी, उस बीमारी से एक नई बीमारी पैदा हो गई, ठीक है, उससे फिर नई बीमारी पैदा हो गई, मतलब साइ-, उसका साइकिल जो बीमारी का बढ़, बढ़ता चलता चला जा रहा है। एक पर एक बीमारी नहीं ठीक हुई, उससे कोई दूसरी बीमारी आ गई, तो उसकी बीमारी का जो चक्र है वो कंटिन्यू जारी है। अगला इडियम है bold face. Bold face means होता है to change belief from something to its complete opposite, अर्थात अपने मत में पूर्ण बदलाव लाना, बोल्ड फेस। तो यह जो है इडियम जो है ये लैटिन से आया है। तो लैटिन, लैटिन में इसका मीनिंग था वोल्वेरा फेसिस, इसको ऐसे लिखा गया था वोल्वेरा फेसिस, तो जिसका अर्थ था टू रोल द फेस और change appearance and its read as volvere face facies. तो लैटिन वर्ड है, लैटिन वर्ड बोल्ड फेस, अपने चेहरे को या गर्दन को घुमा लेना अपोजिट डायरेक्शन में, बोल्ड फेस अर्थात अपने फेस को अपोजिट डायरेक्शन में घुमा लेना, तो लैटिन वर्ड है ये। तो बोल्ड फेस मतलब अपने चेहरे को घुमा देना, चेहरे को घुमाना मतलब कि किसी की तरफ से, मान लीजिए कोई सामने व्यक्ति आपके है और उसकी तरफ से आपने उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपने चेहरा घुमा दिया, अर्थात आपने जो है अपने मत में बदलाव कर दिया।
अपने मत में पूर्ण बदलाव कर देना, अर्थात किसी मुद्दे से अपने चेहरे को अपोजिट डायरेक्शन में घुमा लेना। अगला है vote with one's feet. Vote with one's feet means होता है टू शो डिसएग्रीमेंट और एंगर अबाउट समथिंग, अर्थात किसी चीज़ के बारे में जो है असहमति जताना या क्रोध जताना, नाराज़गी या असहमत प्रकट करना किसी बात पर। वोट विथ वंस फीट अर्थात अपने पैरों से किसी को वोट देना। वोट तो हम उंगलियों से देते हैं, फिंगर से, लेकिन अगर किसी को पैर से वोट देंगे मतलब उसको हम क्या करें, असहमत, असहमति जता रहे हैं उसके ऊपर, हम उसको असहमति जता रहे हैं, पैर दिखा रहे हैं। तो अपने पैरों से वोट देना मतलब उसके प्रति असहमति दिखाना या नाराज़गी दिखाना, या कह सकते हैं कि हम उसको वोट नहीं देंगे। आपने उसको पैर दिखा दिया कि देखो मैं पैर दिखा रहा हूँ, मैं तुमको वोट नहीं दूंगा। ओके फ्रेंड्स, आज का इडियम फ्रेज यहीं तक है। फ्रेंड्स बस ये लगभग ख़त्म ही होने वाला सीरीज़ है, दो पार्ट और बचा है, फिर, अ, 49 और 50, उसके बाद ये सीरीज़ आपका कंप्लीट हो जाएगा। और इसके ख़त्म होने के बाद मैं आप सभी लोगों के लिए एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा। तो तब तक आप हमारे इस सेशन को जमकर लाइक करिए और इसे अपने दोस्तों तक शेयर करिए, ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाइए, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले कि मैं आप सभी लोगों के लिए कुछ करूं। और इसे लाइक करना मत भूलिएगा। Okay, thank you for watching, good bye.